Hello friends, it's me Shruti Misha and welcome to my channel आज में आप लोगों के साथ शेर करने जा रही हो अपना review जो की है मेरे all time favorite good vibes orange blossom skin brightening face wash के बारे में अगर guys आप भी सर्च कर रहे हो कोई brightening skin whitening face wash तो please video के end तक जरूर बने रहेगा, video के end तक पता चल जाएगा आपको की यह face wash आपके लिए है की नहीं यह आप लिए को bright and white करेगा की नहीं और उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है और अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है guys तो please जब बेटन को press करके मेरे चैनल को subscribe कर दीजाएगा बगल में ही लगा हुआ bell button उसको press करना बिल्कुल मत भूलेगा और products related कोई भी query है कोई भी point clear नहीं होता है कोई भी router ताब मेरे comment section जाके comment कर सकते है मैं सबको help करूँ ही सबको reply करूँ है as possible orange blossom skin brightening face wash guys यह 120 ml की bottle है इसका price 175 rupees और इसकी shelf है 3 years की है यह specially purple.com पे available है यह offline आपको नहीं मिलेगा and guys यह मुझको 175 rupees का नहीं पड़ा है यह मुझको 70-80 rupees का पड़ा है क्योंकि purple.com अपने customers के लिए जादा तर कोई ना कोई discount offer लाता है और मैंने जब इसको purchase किया तब 50% discount चल रहा था अगर आप भी plan करें purchase करने का तो please discount जरूर चेक करते रही है ताकि आपके पैसे जरूर सेव हो जाए अगर packaging की बात करें फ्रेट तो इसकी packaging मुझे कापी पसंद है आपको भी थोड़ी से different लग रही होगी pump वाला है जादा amount में product नहीं निकलता है जितना आपको need है उतना ही निकलेगा आप second pump कर सकते हैं अगर आपको थोड़ा जादा चाहिए बॉटल पर product की detail mention की गई है transparent bottle है आप आसानी से जहां दल से तो यह कब आपका product finish हो रहा है consistency and smell की बात करें फेट तो यह बिल्कुल orange जैसे orange होता है उसी तरीकी का gel type का face wash है कफी soft सा है जहाग बहुत जादा नहीं बनाता है मतलब की बहुत जादा leather नहीं के बनाता है इसकी smell की बात करें तो यह बिल्कुल खटी-खटी सी संतरे की तरीके में है बिल्कुल ऐसा लगता है कि हाँ यह बिल्कुल पेवर संतरे से ही बना हुआ है तो यह कोई complete herbal product नहीं है इसमें काफी सारे ingredients हैं जिसकी pick मैं अपनी screen में जाल दूगी आप pause करके इसको check कर सकते है जा read करती हो कि product claim क्या करता है orange blossom because well orange blossom act as a gentle cleanser that reduces wrinkles and brighten the skin crafted with passion, skill fresh ingredients and skin exercise कि यह आपकी face के wrinkles को कम करेगा and skin को whitening look देगा मतलब की skin को bright करेगा use करने का तरीका मैं नहीं बता रहे हो कि यह normal paste wash की तरीके use किया जा सकता है अब मैं इसको यह बता कि आपका time waste नहीं करना चाहती यह तो थी product की detail हमें share करेए अब हाँ personal experience इस product के बारे में guys यह मेरी second bottle अपके बहुत सारे variants अब label है मतलब की her skin type के लिए अलग तरीके का है rose वाला है, orange है, बहुत सारे fruits पे बना हुआ है बहुत सारे variants अब label है आप अपनी neat cake according ट्राइ कर सकते हो बट मैंने अभी इसका सिर्फ orange वाला ही ट्राइ किया यह मेरी है second bottle इसमें भी मैंने कापी सारा use कर डाला है रिंकल्स यह रिमूव करता है व्रिंकल्स का मैं नहीं बता सकती क्योंकि मेरे face में अभी व्रिंकल्स नहीं है तो मैं इसके बारे में आपको नहीं बता सकती हूँ second इसका claim is skin को bright करना तो guys हाँ यह skin को brightening look देता है इसको आप यूज़ करेंगे वो लोग यह definitely try कर सकते है क्योंकि यह आपके face से excess oil को remove कर देता है बट अगर बात की जाए dry skin वालों के लिए तो guys dry skin वालों के लिए यह over drying हो जाएगा मतलब कि यह आपकी skin को जादा dry कर देगा क्योंकि यह face से oil को clear करता है वैसे भी थोड़ा सा oily skin वालों के लिए जादा अच्छा रहता है whitening की बात करें तो हाँ इसकी एक bottle जब तक आप यूज़ करेंगे तो आपकी skin में थोड़ा से effect आएगा आपकी face से tan remove हो जाएगी और आपका face एक से दो टोन तक का clear हो जाएगा तो यह product मैं highly recommend करूँगी उन लोगों को जिनकी oily skin है एक affordable fruit face wash जाते हैं अपनी oily and acne prone skin के लिए तो वह definitely try कर सकते हैं बट अगर वहीं बात करें जाए dry skin वालों के लिए तो शायद गाई भी आपके लिए problem create कर दे तो आप इसका दूसरा variant को ट्राय कर सकते हैं अपनी skin care recording चली फेंट है तो था मेरा short सा review good vibes orange blossom face wash के बारे में I hope आपको मेरा वीडियो helpful लगा होगा मेरा वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो guys उसे like कर दीज़े and share कर दीज़े update friends के साथ मेरे चानल को subscribe नहीं किया है तो भी dead button को press करें मेरे चानल को subscribe कर दीज़े हैं अगर में लगा बेल बेटन उसका press करना बिल्कुन मत बूलिएगा चले मिलते हैं next video till then